हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, अगर आप चाहो तो इनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, आज के दिन ड्यूरिंग द मार्केट भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एक बहुत बड़ी खबर हम लोग को यहाँ पे आती हुई देखने को यहाँ पे मिली है। सो इससे रिलेटेड भी कुछ कमेंट्स यहाँ पे पूछे, मतलब इससे रिलेटेड कुछ सवाल यहाँ पे आ रहे थे कमेंट सेक्शन के हिसाब से। एंड मैं बताना चाहूँगा जो सवाल यहाँ पे पूछे जा रहे बहुत ही गलत यहाँ पे चीज़ें हम लोगों को कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। मतलब सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि खबर क्या है, हर किसी को पता है दोस्तों। GST से रिलेटेड हम लोगों ने देखा था कि बहुत सारे अलग-अलग प्रोडक्ट्स हम लोग को देखने को मिले थे कि इसके ऊपर टैक्स लगेगा, इसके ऊपर टैक्स कम होगा, इसके ऊपर पहले पाँच परसेंट था वो बढ़कर इतना हो जाएगा, इसके ऊपर ज़ीरो परसेंट टैक्स था वो अभी पाँच परसेंट होगा, जिसके ऊपर बारह था अभी अठारह होगा। सो ये खबर हम लोग को देखने को मिली है। सो यहाँ पे इससे रिलेटेड ये सवाल यहाँ पे कमेंट सेक्शन में भी आया था कि सर अभी यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं आज के दिन बाज़ार अच्छा खासा भागा, तो ये GST के चलते भी हो सकता है क्या, क्योंकि इसके चलते अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो प्रोडक्ट्स के दाम यहाँ पे बढ़ेंगे। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी आप लोगों को बता के रखा हुआ है, जब कंपनी अपने प्रोडक्ट के दाम यहाँ पे खुद से बढ़ाती है, राइट, एंड टैक्स के चलते अगर जब कंपनी को दाम बढ़ाना पड़ता है, इसमें बहुत फ़र्क है, राइट। जहाँ पे कंपनी खुद से दाम बढ़ाती है, लेट से, अ, सौ रुपये की चीज़ अगर कंपनी करती है एक सौ दस, तो ये एक दस रुपये जो बढ़ा है ना वो कंपनी के पॉकेट में जाता है। बट जब टैक्स के चलते कंपनी को किसी प्रोडक्ट का दाम सौ से एक सौ दस करना पड़ रहा है फॉर एग्जांपल, तो वो दस रुपया वो टैक्स सरकार के पास जाता है, कंपनी के पास नहीं। सो जो आप सोच रहे थे, जो कमेंट सेक्शन में जो डाउट पूछ रहे थे, एग्जैक्टली उसका रिवर्सल हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पे जब भी टैक्स बढ़ता है ना दोस्तों, यहाँ पे ना तो इंडिविजुअल और ना ही कंपनी को इसका कोई बेनिफिट मिलता है, क्योंकि कंपनी को कैसे नुकसान होगा ऑब्वियसली, क्योंकि जो चीज़ पहले लेट से हंड्रेड पे चलती थी, अभी टैक्स बढ़ेगा यहाँ पे तो कंपनी का नुकसान होगा। तो कंपनी क्या करेगी, वो टैक्स तो आपसे ही वसूल करेगी इनडायरेक्ट वे, GST के इनडायरेक्ट वे से ही तो टैक्स लिया जाता है। सो यहाँ पे वो क्या करेगी, एक सौ दस यहाँ पे करेगी। तो क्या हो जाता है कि जब प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ जाते हैं तो इसके चलते कुछ कस्टमर वो लूज़ कर जाते हैं। ये तो मैंने एक नॉर्मल एग्जांपल दिया। जब आप बड़े-बड़े चीज़ें देखोगे जिसके ऊपर बहुत मैसिव GST बढ़ेगा, तो यहाँ पे उन कंपनीज के बिजनेस के ऊपर, गुड्स के ऊपर, सर्विसेज के ऊपर अच्छा खासा इंपैक्ट पड़ता है। सो अभी हम लोग को यही देखना है कि देखा गया तो अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो, मैंने GST से रिलेटेड कितने सारे अपडेटेड वीडियोस बनाए हैं कि जब जब ये खबरें आई थी तभी तभी। एंड अभी हम लोग कह सकते हैं दोस्तों फाइनल यहाँ पे दस्तखत भी यहाँ पे हो चुके हैं एंड ये रूल अभी एप्लीकेबल भी हो चुका है। रूल मतलब क्या कि ये टैक्स अभी यहाँ पे इन इन चीज़ों के ऊपर लगने वाला है एंड इसके चलते देखा गया तो इन कंपनीज के लिए वो बेसिकली अच्छी खबर तो यहाँ पे नहीं है, क्योंकि इनके चीज़ें टैक्स के चलते महंगी होने वाली एंड वो एक्स्ट्रा पैसा सरकार के पॉकेट में जाएगा, ना कि उन कंपनीज के पॉकेट में। तो इससे कोई भी उनके नंबर्स में इंप्रूवमेंट होने वाली नहीं है, ना ही उनके मार्जिन्स में। तो चलिए देख लेते हैं कौन सी चीज़ें महंगी हुई है एंड इसके चलते कौन से शेयर्स को इसका थोड़ा सा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो चलिए उसी के ऊपर आ जाते हैं। सो दोस्तों शुरुआत करेंगे यहाँ पे शहद से। आप सभी लोगों को पता है हनी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इसके ऊपर भी अभी GST यहाँ पे लगा दिया है, बढ़ चुका है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अभी इसके रिलेटेड डाबर हनी, डाबर हनी जैसी कंपनीज हम कह सकते हैं, मतलब डाबर जैसी कंपनियां या फिर मैरिको जैसी कंपनी, राइट, इनके लिए हम लोग ज़रूर कह सकते हैं एक नेगेटिव खबर यहाँ पे ज़रूर है। मैरिको की बात करें तो सफोला हनी आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे सुना होगा, तो इस चीज़ के चलते इनको डेफिनेटली ये नेगेटिव पॉइंट हम लोग को देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो दोस्तों एलईडी की अगर लाइट्स की अगर हम लोग बात करें, बल्ब्स की बात करें, जिसका प्रचार सरकार खुद बहुत जोरों शोरों से यहाँ पे कर रही थी, इसके ऊपर भी GST लगा दिया। मतलब लगा दिया मतलब पहले भी 12% था, अभी बढ़कर 18% किया। सो डेफिनेटली अभी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं इसके चलते एलईडी का किंग डिक्सन टेक्नोलॉजी, इसको डेफिनेटली यहाँ पे थोड़ा बहुत झटका यहाँ पे तो ज़रूर लगेगा, राइट, क्योंकि बहुत अच्छा खासा बिजनेस इनका एलईडी से यहाँ पे होता है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सूर्या रोशनी की अगर हम लोग बात करें तो ये भी कंपनी हम लोग को इसी कैटेगरी में आते हुए देखने को मिल जाती है। इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट से रिलेटेड यूजुअली मतलब हैवल्स भी अगर आप देखोगे तो वो भी हम लोग को एलईडी में यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ऐसे कंपनीज के लिए हम लोग कह सकते हैं टैक्स बढ़ा है दोस्तों, ये बार बार बोलना चाहूँगा, टैक्स बढ़ने से कंपनी को कोई भी फ़ायदा यहाँ पे मिलता नहीं है। इनफैक्ट उनके प्रोडक्ट्स के दाम महंगे होने के कारण वॉल्यूम कम होने का खतरा बढ़ जाता है। देन अगर हम लोग बात करें होटल, होटल की अगर हम लोग बात करें तो ऑलरेडी मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि एक हज़ार रुपये से कम होटल पर डे अगर चार्ज वहाँ पे रहता था तो वहाँ पे GST नहीं था, अभी GST वहाँ पे भी आ गया। सो बेसिकली अगर देखा गया तो एक आम आदमी के लिए बहुत ही खराब खबर है, राइट, क्योंकि उनको वहाँ पे एक्स्ट्रा टैक्सेस यहाँ पे देने पड़ेंगे। बट STOCK MARKET के हिसाब से अगर देखा गया तो दोस्तों इस न्यूज़ का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों फ़र्क नहीं पड़ेगा? क्योंकि हज़ार से निचले लेवल के होटल्स की अगर हम लोग बात करें, थोड़े सस्ते होटल्स, तो वो हम लोग को STOCK MARKET में फ़िलहाल तो देखने को नहीं मिल रहा। अभी यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इंडियन होटल मतलब ताज होटल की अगर मैं बात करूँ, राइट, उसी के साथ साथ ओरिएंटल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, लेमन ट्री की बात करें, आईटीसी की बात करें, बड़े ग्रैंड होटल है, फाइव फाइव स्टार होटल्स है। सो वहाँ पे कोई हज़ार से नीचे तो रूम आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। सो STOCK MARKET के हिसाब से ये न्यूज़ हम लोगों को शेयर्स के हिसाब से यहाँ पे कोई देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही है। हाँ, ग्राउंड रियलिटी की बात करें, आम आदमी के लिए बात करें तो डेफिनेटली ये बहुत ही बुरी खबर है, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो ये भी मैंने कवर यहाँ पे किया था कि हॉस्पिटल सेक्टर की बात करें, राइट, हॉस्पिटल में यहाँ पे अगर एक दिन का भाड़ा यहाँ पे पाँच हज़ार से ज़्यादा है तो उसके ऊपर भी GST यहाँ पे लगा दिया है। हालांकि मैंने आप लोगों को बताया भी था, इसमें एक एक्सेप्शन है कि आईसीयू, आईसीयू बेड से रिलेटेड ये चीज़ें रहेगी तो उसके ऊपर कोई भी GST नहीं आएगा। एक बार फिर भी आप कंफर्म करके देख लेना, दो से तीन बार इस चीज़ का जिक्र किया गया था, बट फिर भी एक बार चाहो तो आप क्रॉस एग्जामिन यहाँ पे कर सकते हो। बट येस, यहाँ पे पाँच हज़ार से ज़्यादा जो भी हॉस्पिटल के रूम्स रहेंगे, सर्विसेज रहेंगे, उसके ऊपर क्या देखने को मिलेगा, एक्स्ट्रा GST चार्ज होते हुए देखने को मिलने वाला है। सो, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं दोस्तों, तो बड़े-बड़े हॉस्पिटल, अपोलो हॉस्पिटल, फोर्टिस की बात करें, मैक्स हेल्थ केयर की बात करें, मेट्रोपोलिस की अगर बात करें हेल्थ केयर से रिलेटेड, नारायण हृदयालय की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, वोकहार्ट की बात करें, तो इनके लिए डेफिनेटली नेगेटिव खबर है, हम लोग ऐसा बोल सकते हैं। बट फिर भी एक ये एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे लोग यूजुअली पैसे देखते नहीं है। यूजुअली ऐसा नहीं होगा कि हेल्थ से रिलेटेड कोई इशू है एंड कोई इमरजेंसी में यहाँ पे आ गया एंड GST चेक करके डिसीजन लेगा, बिल्कुल भी नहीं। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं जो डिसीजन यहाँ पे सरकार ने यहाँ पे लिया है, इसके चलते हॉस्पिटल सेक्टर के सर्विसेज के ऊपर इतना ज़्यादा कोई फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ेगा कि ये महंगा है इसलिए हम लोग यहाँ पे नहीं जाएंगे, तो इतना कुछ ज़्यादा फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ेगा। बट येस, अगर हम लोग बात करें यहाँ पे GST, हाँ इनके ऊपर एप्लीकेबल यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है पाँच हज़ार रुपये के ऊपर के रूम के हिसाब से। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो चेक, चेक बुक भी अगर आप ये आप लोग यहाँ पे लेने जाओगे तो आपको बताना चाहूँगा अठारह टक्के का GST लगा दिया है दोस्तों। पहले तो जीरो परसेंट था। सो अभी संभल कर यहाँ पे ये सारी चीज़ें थोड़ा सर इससे बैंक्स को फ़र्क पड़ेगा दोस्तों, इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे मैंने कहा जिस चीज़ की सुविधाएं सर्विसेज इस्तेमाल करनी है वो तो करनी ही पड़ेगी यहाँ पे, राइट। सो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं बहुत सारे लोग ऑनलाइन यहाँ पे इन चीज़ों को करना यहाँ पे स्टार्ट कर दे, राइट। धीमे धीमे करके इन चीज़ों को डिस्करेज करने की कोशिश यहाँ पे की जा रही है। हम लोग फिलहाल तो इस चीज़ के मामले में ऐसा तो यहाँ पे बोल सकते हैं। सो एक जस्ट ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो यस, ये भी एक नेगेटिव बात है। Stock Market के हिसाब से चेक के ऊपर मतलब जो उसके ऊपर GST लगना, वहाँ पे बैंकिंग स्टॉक्स के ऊपर इतना कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। नेक्स्ट बात करेंगे तो दोस्तों लस्सी की अगर हम लोग बात करें या फिर बटर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, डेयरी प्रोडक्ट्स की अगर हम लोग बात करें, पैक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ओट्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, ये सारी चीज़ें अगर हम लोग को देखने को मिल जाती है, जैसे कि राइस की बात करें, वीट की बात करें, ये सारी चीज़ों के ऊपर भी हम लोग को GST बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, लगते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि एक टाइम पे सरकार बोलती थी कि इसके ऊपर हम लोग टैक्स नहीं लगाएंगे करके। सो फाइनली वहाँ पे हम लोग को टैक्स लगते हुए देखने को मिल रहा है। एंड बेसिकली अगर देखा गया तो एफएमसीजी जो कंपनीज़ है जो कि पैक करके इन चीज़ों को यहाँ पे बेचती है, उनके ऊपर डेफिनेटली इसका बुरा असर हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो डेफिनेटली एफएमसीजी में देखा गया बहुत लंबी लिस्ट है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। अभी ओट से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, जो भी कंपनी आप लोगों को देखने को मिल जाती है एफएमसीजी के अंडर ही यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो इसीलिए एफएमसीजी सेक्टर के लिए भी अगर देखा गया तो एक छोटा सा नेगेटिव पॉइंट तो यहाँ पे ज़रूर है।
नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो यहाँ पे आप लोगों को पता है सोलार से रिलेटेड वाटर हीटर की अगर हम लोग बात करें तो इसके ऊपर भी हम लोग को GST लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी सोलार से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें वाटर हीटर, अगर आप गूगल भी करोगे तो टाटा पावर का नाम तो आप लोगों को सबसे पहले ही देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो बेसिकली जितने भी सोलार से रिलेटेड काम करने वाली कंपनीज है जो कि वाटर हीटर यहाँ पे बनाती थी, तो उनके जो दाम है वो यहाँ पे महंगे हो जाएंगे, क्योंकि सरकार वहाँ पे GST लगा रहा है, थोड़ी ना कंपनी अपना नुकसान कराएगी, वो तो आपके ही जेब से वसूल करवाएगी। तो इसीलिए यहाँ पे हम लोगों को ये भी एक नेगेटिव खबर फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो देखा गया तो ये लिस्ट मतलब वैसे तो बहुत लंबी थी, बट जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स थे राइट एंड सर्विसेज थे वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए हैं। एंड जैसे वीडियो के शुरुआत में ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि इसके चलते कंपनीज को एक रुपए का भी बेनिफिट यहाँ पे नहीं होगा। इनफैक्ट येस, उनके वॉल्यूम्स कम हो सकते हैं, वो एक खतरा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। बट देखा गया तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। ऐसा कभी नहीं होता कि यहाँ पे थोड़ा सा टैक्स यहाँ पे बढ़ गया इसके चलते कंपनी ही तबाह हो गई, कंपनी ही बर्बाद हो गई, तो ऐसा कोई भी चीज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। बट स्लोली स्लोली हम लोग को ये सारी चीज़ें यहाँ पे वापस नॉर्मलाइज होते हुए देखने को भी यहाँ पे मिल सकती है। सो जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी सारी यहाँ पे मैंने कवर कर ली। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो आप लोगों को लिंक यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे मिल जाएगा। 25 वीडियो की जितनी भी लिस्ट है वो सारे आप लोगों को प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। आपका नाम, कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो एक हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड यहाँ पे कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।